हेलो फ्रेंड्स वेलेक्टों में चैनल ब्यूटी एंड हीस्टरिस आज आज आपको बताऊंगे कि थ्रेडिंग किते तरह भी होती है देखेटिंग चीए अलग-अलग शेपस होती है जैसे कि सबसे पहली होती है स्ट्ट जो कि सीधी होती है नेक्स्ट होती है कर्व यह यहां से side से arch भी होती है और center से high arch भी होती है fifth होती है हमारी S shape, S shape कुछ इस तरह से होती है S shape में वो बदी होई होती है next उ're taper, next वो taper में इस तरह से जाती है taper shape होती है तो हमारी अलग-अलग persons के अलग-अलग shapes होती है उनके according ही हमें threading करने पड़ती है तो इस चीज़ा आप बिल्कुल ध्यान रखिए कि हर एक की शेप एक जैसी नहीं होती है और आप easily threading कर सकते हैं अगर आप उनकी शेप को पहचान देते हैं Thank you, Goodbye